चुनाओं के तेयारियों के लिए भी पब्लिक इंसाइट डिपार्टमेंट और AICC एलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट बनाये जाएंगे यह आज के समय की एक बड़ी जरुरत है इसी लिए इने हम तुरंत स्तापित करेंगे सभी राज्यों में जल्दी पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी बनेगी कॉंग्रेस प्रेसिडेंट की मदद से सोशल जस्टिस अडवाईजरी कमिटी और SCST OBC वर्गों के लिए लीडर्शिप मिशन भी हमें कुछ ही दिनों में बनाना होगा हमें उदाइपूर में संकल्प लिया था कि देश में मौजुदा सरकार की अराजकता को मूँ तोड जवाब देंगे बीजेपी आरेसेस का सपना है कि ये देश विपक्ष मुक्त हो वो लोग निव इंडिया की बहुत बात करते हैं पर ये कैसा निव इंडिया है जिसमें इवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है जा किसानों को जीब के नीचे कुचल दिया जा रहा है जिसमें महिलाओं पर अत्याचार बढ़ता जा रहा है और अत्याचारियों को सम्मान होते जा रहा है ये कैसा निव इंडिया है जहां जनता मंगाई से त्राई त्राई कर रहे हैं लेकिन सरकार आखे बंद करके बैटी हुई है भारत की जनता की कमाई और मैनत बेच रही है अपने चंद मित्रों के जेब में वो डाल रही है इस निव इंडिया में भूकमरी बढ़ रही है प्रदूशन बढ़ रहा है शिक्षा महंगी हो गई है लेकिन रुपए लुड़क रहा है यहां सरकार सो रही है लेकिन एडी इंकम टैक्स सी बी आई दमन के लिए चोबी सो घंटे काम कर रहे हैं उनके इस इंडिया में दलित आदिवासी अल्पसंक्याक सोशित समाच के लोकों को अपमानित किया जाता है उनके मूखे चीने जा रहे हैं और आज के दिन इसी न्यू इंडिया में जूट को सच और सच को जूट बनाया जा रहा है यहां गोडसे को देशवक्त बोलते हैं और महात्मा गांधी जी को देशदो ही बोलते हैं यहां बाबा साहिब के समीदान को बदल कर संग के समीदान को लाने की कोशिश हो रही है इसी न्यू इंडिया को बनाने के लिए वो कांग्रेस मुक्त भारत चाहते हैं क्योंकि कांग्रेस के रहते ऐसा हो नहीं सकता ऐसा हम होने नहीं देंगे और इसको लड़ते रहें आज मैं खास कर इस मुक्त पर हमारी पार्टी के नहीं चुनेगे नौ हजार से भी ज़्यादा डेलिगेट्स पी सी सी डेलिगेट्स को बहुत बदाई देता हूँ और उन से कहना चाहता हूँ कि आप हमारी पार्टी के आदार हो आप जमीन से जुड़े हुए हो और जमीन से खरीब हो इसलिए ये कहना गलत नहीं होगा कि आप हमारे कांग्रेस संगटन के आँख और कान हो आप अपने अपने ब्लॉक में हमारे पार्टी के छे करोड प्रात्मिक सदश्चों के सुक दुख के साती हो हमारा एक आम कार्यकरता जब मजबूत होता है तभी हमारा केंद्री संगटन मजबूत बनता है Today, I want to call upon my Congress family to come together to carry the message of Bharat Jodh Yatra to every new court corner of the country the message of economic equality, safeguarding constitutional values, communal harmony वियू नुनुन आपरचुँईस तो यूट इंदिया खायर उसानि हम भुपी पुपी पुपी जा इंदिया टेंद पुप जासानि झाल इंदज विजए विजए अग्या जास्टार्दाइ की लिजए और आप फित के अच्रुट करें विए एंदिया की लोगेट मुझ आप्सक्राइब बश्पलाइब प्रिफ और चिर्म में वोट्री भूच प्हार्टी अटरी अब्सक्राइब रिश्वाट अग्सक्राइब ले ओंग इस घ्र सम्ग्र प्रूट जें ठेम्निकटों अप्रूज अग्ड्राइब बाट चाहरां प्रूद अबूझान अगी प्रफ्यली इंच झूह सोप्टिक आपनाग कीजू एंच कहते हैं. I also would like to thank CWC members, PCC Presidents, CLP leaders and all organizational wings for their support and cooperation that they extended for conducting this election smoothly. In the end, I would like to once again thank our PCC delegates and I want to tell them that you are the foundation of our party. As President, it will be my utmost duty to look after our workers. Together, we will build an India that will be enlightened, empowered and equal for every citizen. इस देश में समिदान की रक्षा होगी, सबके सम्मान अधिकार की और अवसर की रक्षा होगी, लोकों में नफरत फैलाने वालों को हम हरा के रहेंगे, जनता की आवाज बनेंगे, महेंगाई, बेरोजगारी, भुक्मरी से लड़ना होगा, भारत वास्यों के भविश्क की रक्षा करनी होगी, आने वाले समय में हिमाचल, गुजरात और अन्य राज्यों में चुनाओ होने हैं. जनता इन राज्यों में बद्राओ चाहती है, हमें मजबूती से इन में अपने पार्टी का प्रदर्शन करना होगा, आप सभी का सहकार और सभी की महिनत उसमें लगना चाहिए, तभी हम उसमें यश्च पाएंगे. हम महात्मा गांधी के सिपाई हैं, हम किसी से डरते नहीं, और जब कांग्रेस कारिकरता अपने अंदर के डर को निकाल देगा, तो बड़े से बड़ा सामराज भी गुटने टेक देगा. तो इसलिए मुझे एक बार जाल आता है, राहुल जी जब लोकसभा में थे, एक शब्द हमेशा कहा करते थे, जो भी मुश्किले हमको आएंगे, इसको डरना नहीं, उनका वरड़ी था डरो मत, और वोही डरो मत का स्लोगन हम आगे लेकी चलीगे. मैं देश के युवाओं से कहना चाता हूँ, कि जो लडाई कांग्रेस लड़ रही है, वो सिर्व हमारी नहीं है, हमारे लिए नहीं है, हमारे पार्टी के लिए नहीं है, यह आपके भविश्कि लडाई यह, जिसे हम सब मिलकर लडेंगे, और जीतेंगे, और एसे स्विस में हासिल करेंगे इतना कहते हुए मेरे चार शब्द को समाव करता हूँ जाई हिन जाई कांगेश